Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी का बारंबार स्वागत है मेरे इस प्यारे से चैनल पे। तो आइए स्टार्ट करते हैं पार्ट टू। पार्ट टू किस चीज़ का पार्ट टू भाई? तो हम कर रहे थे क्लास ट्वेल्थ का हाफ ईयरली का क्वेश्चन पेपर, और क्लास ट्वेल्थ के हाफ ईयरली के क्वेश्चन पेपर में हम कर चुके थे ऑब्जेक्टिव्स, यानी कि वन मार्क वाले सारे के सारे क्वेश्चन हमने पूरे कर लिए थे। अब इसके आगे हम बढ़ रहे हैं और इसके आगे जो क्वेश्चन आएंगे वो हम सॉल्व करने जा रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स से हमें करना है सॉल्व। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि सिद्ध कीजिए समुच्चय एक दो तीन में जो संबंध परिभाषित है आर बराबर एक एक दो दो तीन तीन एक दो और दो तीन द्वारा प्रदत्त संबंध जो है वो स्वतुल्य है, परंतु ना तो सममित है और ना तो संक्रमक है। आइए तो सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। चलिए तो सोल्यूशन करते हैं इस क्वेश्चन का, कैसे करेंगे देखते जाइए सभी लोग। ओके, तो आपके पास यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया गया, जो सेट दिया गया है, ए इक्वल्स टू कितना दिया गया है, one two three. Okay, A equal to one two three जो दिया गया है, और जो आपको संबंध दिया गया है वो कितना दिया गया है, संबंध आपको दिया गया है one one two two three three one two और <clears throat> to three, ये आपके सामने संबंध दिया गया है। ओके, कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि सममित है। तो देखिए यहाँ पर कितने अवयव हैं, वन टू कॉमा थ्री। तो सिंस वन बिलोंग्स टू ए और वन बिलोंग्स टू ए होने के साथ साथ है, this implies that one comma one belongs to R. अगर वन ए का अवयव है और ये बात दी गई है कि वन कॉमा वन आर का अवयव है, similarly two belongs to A and it is when been given that two comma two belongs to R, and if three, since three is the element of A, three A का सेट का अवयव है and three comma three belongs to R, तीनों अवयव अंदर हैं सेट के, इसका मतलब देयरफॉर आर कैसा होगा, स्वतुल्य होगा। तो ये पहली लाइन आ गई भाई समझ में कि आर जो होगा स्वतुल्य होगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये हो गया अपने पास पार्ट वन, ठीक है ना। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर छः चल रहा है, है ना, क्वेश्चन नंबर छठवें, छठवें का पहला वाला पार्ट चल रहा है। अब देखिए सेकंड क्या कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि ये सममित नहीं है। तो अब देखिए यहाँ पर जो है वन कॉमा टू तो है, okay, since one comma two R का अवयव है, okay, one comma two R का अवयव है, but two comma one is not belongs to R, is not belongs to R, अतः सममित नहीं है। ओके, अब इसके बाद बात करते हैं रिफ्लेक्सिव। तो देखिए यहाँ पर <clears throat> टू थ्री है, तो यहाँ पर देखिए टू थ्री बनाने के लिए हम क्या ले लें, हम टू वन टू है यहाँ पे और टू वन तो है नहीं, और सोचिए और क्या ले लिया जाए, वन वन है, वन टू है, ठीक है, वन टू हो गया, और टू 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 थ्री हो जाएगा। ओके ओके, वन टू और वन थ्री मैच कर रहा है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए, since one comma two belongs to R and two comma three belongs to R, one comma two जो है आर का अवयव है, टू कॉमा थ्री आर का अवयव है, टू और टू की जोड़ी तो बन रही है मगर वन और थ्री नहीं है। This implies that one comma three R के अंदर तो होना चाहिए बट वन कॉमा थ्री आर का सदस्य नहीं है, अतः यह संक्रामक नहीं है। अतः यह क्या है, संक्रामक नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, इसका सेकेंड पार्ट देखते हैं। सेकेंड पार्ट देखिए तो पहला पार्ट तो हो गया, सेकेंड पार्ट देखते हैं। अथवा जांच कीजिए कि क्या समुच्चय एक दो तीन चार पाँच छः आर बराबर A B A plus one द्वारा परिभाषित संबंध स्वतुल्य, सममित व संक्रामक है या नहीं है। देखिए भाई, बी बराबर ए प्लस वन बोल रहा है, ठीक है ना। तो सबसे पहले दोनों सेट लिख लो और संबंध लिख लो। तो ये कौन सा वाला पार्ट है, और वाला पार्ट है। तो और वाले पार्ट में हमें जो ए दिया गया है, जो सम, जो समुच्चय दिया गया है, ए समुच्चय दिया गया है एक दो तीन चार पाँच और छः, ये समुच्चय दिया गया है। और संबंध क्या दिया गया है, आर बराबर संबंध दिया गया है ए कॉमा बी का, ओके, और बी बराबर दिया गया है ए प्लस वन। आइए तो दो सेट ले लेते हैं, एक हमारे पास ए हो जाता है और दूसरा भी हमारे पास ए है, ठीक है ना। तो हमें जो संबंध है ए बी, बी बराबर ए प्लस वन, तो एक दो तीन चार पाँच और ये कितना छः, और यहाँ पर भी देखिए कितना हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः। तो सीधी सी बात है भाई, यहाँ पर वन का रिलेशन किसके साथ होगा, देखिए वन का रिलेशन टू के साथ होगा, वन को आप दोगे तो टू देगा, टू के साथ थ्री देगा, थ्री के साथ फोर देगा, फोर के साथ फाइव देगा और फाइव के साथ सिक्स देगा। <clears throat> ओके, तो ये कह रहा है कि बताइए क्या स्वतुल्य है, तो साफ साफ दिख रहा है कि कोई भी एलिमेंट खुद के साथ संबंध नहीं बना रहा है। Okay, since A comma A does not belongs to R, A comma A जो है आर के साथ अवयव नहीं बना रहा है। अगर आप आर लिखना चाहें तो पहले लिख दें कि आर के साथ जो जोड़ियां बन रही है वो वन कॉमा टू है, टू कॉमा थ्री है, थ्री कॉमा फोर है, फोर कॉमा फाइव है और फाइव कॉमा सिक्स है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आर के साथ कोई जोड़ी नहीं बन रही है, इसलिए ये सममित नहीं, स्वतुल्य नहीं होगा, स्वतुल्य नहीं होगा। दूसरा कंडीशन क्या बन रही है कि जितने भी element A comma B R में तो हैं, बट बी कॉमा ए जो है वो आर में नहीं है, इसलिए सममित भी है नहीं होगा, सममित भी नहीं होगा। अब इसके बाद देखिए आप दो एलिमेंट ले लीजिए, वन कॉमा टू और two comma three. Since one comma two belongs to R and two comma three belongs to R, इस तरीके से वन कॉमा थ्री को होना था, बट वन कॉमा थ्री जो है वो आर के अंदर नहीं है, अतः यह संक्रामक भी संक्रमक भी नहीं होगा, तो यह संक्रमक भी नहीं होगा, ठीक है। तो ये कंडीशन हो गई, ये संक्रमक भी नहीं होगा। चलिए तो क्वेश्चन नंबर छः कंप्लीट हो चुका है। अब क्वेश्चन नंबर छः के बाद हम चलते हैं आगे के क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सात पे देखेंगे क्वेश्चन नंबर सात क्या दिया गया है। <clears throat> चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर सात जो दिया गया है टेन इनवर्स की कंडीशन दी गई है, tan inverse one by two plus tan inverse two upon eleven equal to tan inverse three by four. तो सो सिंपल क्वेश्चन आप इसमें देखिए, टेन इनवर्स का फॉर्मूला लगा दिए directly, tan inverse A plus B upon, okay, तो tan inverse one, one by two, tan inverse one by two plus tan inverse two, two upon eleven upon one minus one by two, okay, into two upon eleven. इसको सॉल्व कर लीजिए तो आपके पास में आंसर आ जाएगा लेफ्ट राइट साइड में। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है कि फाइंड कीजिए टेन इनवर्स, तो देखिए इसको सॉल्व कर देते हैं। तो ये तो सिद्ध करने वाला ऊपर वाला क्वेश्चन आप देख लेंगे, कोई कोई दिक्कत नहीं है। टू इंटू कॉस है तो टू कॉस लगाइए, टू और sine inverse one by two कितना हुआ करता है, sine inverse one by two होता है pi by pi by six, ठीक है ना, टू पाई बाई सिक्स होता है। तो पाई बाई सिक्स से यहाँ पे कितना हो गया, पाई बाई थ्री हो जाएगा, और two into pi by three, cos pi by three कितना होता है one by two, cos pi by three कितना होता है वन बाई टू, तो टेन इनवर्स यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा two into one by two, तो ये टू से टू कैंसिल हो गया, कितना बच जाएगा पाई बाई फोर बच जाएगा, ठीक है ना। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा सीधे tan inverse sorry one equals to pi by four, yes right answer इसका आया होगा आप लोग का पाई बाई फोर। एक बार मैं फ्रेशली आप लोग को एक बार फिर से बता देता हूँ जो क्वेश्चन आपने पूछा गया एग्जाम में, दोनों पार्ट में डिस्कस कर देता हूँ थोड़ा सा, आप लोग दोनों देख लीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर सात का है, क्योंकि सोल्यूशंस बच्चे मुझसे मांग रहे हैं तो मैं पूरा सोल्यूशन क्यों ना बना करके दे दूं। तो देखिए जो क्वेश्चन नंबर सात है वो है tan inverse two upon eleven plus tan inverse one upon two, tan inverse one upon two plus tan inverse eleven equal to बोला गया है tan inverse three by four. Okay, तो यहाँ पे एल एच एस ले लीजिए, L H S equal to आपके पास कितना है, एल एच एस है two inverse two upon eleven plus tan inverse one by two. Okay, तो कैसे सॉल्व हो जाएगा देखिए, ये सॉल्व हो जाएगा tan inverse A plus B two upon eleven plus one upon two upon one minus two upon eleven into one by two, two से टू कैंसिल कट गया, तो देखिए टेन इनवर्स ऊपर कितना आ जाएगा, नीचे आ जाएगा एलसीएम बाईस और ऊपर हो जाएगा दो दूने चार और प्लस ग्यारह और नीचे कितना हो जाएगा वन माइनस वन बटे ग्यारह, मतलब ग्यारह माइनस एक बोले तो दस बटे ग्यारह। चलिए तो सॉल्व करते हैं, ऊपर कितना हो गया tan inverse पंद्रह अपॉन बाईस इंटू ग्यारह बटे दस। चलो काटा कुटी करो, यहाँ से दो बार जाएगा, यहाँ से पाँच तीन बार पंद्रह, यहाँ से पाँच दूनी दस, दो बार, तो आंसर कितना आ गया टेन इनवर्स तीन बटे चार। लियो भाई सॉल्व ही कर दिया मैंने, कौन रुका रहे। ओके चलिए अब इसके बाद इसके और वाला क्वेश्चन करते हैं, इसके बाद इसके और वाला सवाल। ओके और वाला सवाल एक बार आप लोग देख लीजिए क्या था, ये था मान ज्ञात कीजिए tan inverse two cos inverse, tan inverse two of cos और ब्रैकेट में two sine inverse one by two का पूरा का पूरा मान एक बार मैं ज्ञात करके दिखा देता हूँ। देखिए तो कैसे ज्ञात करेंगे, आपके पास मान निकालना है टेन इनवर्स टू, ओके, और यहाँ पे है कॉस और यहाँ है टू साइन इनवर्स का वन बाई टू। तो कैसे ज्ञात करेंगे, देखिए यहाँ पे है टेन इनवर्स चलने दीजिए टू, कॉस चलने दीजिए टू, और sine inverse one by two कितना होता है पाई बाई सिक्स। तो देखिए पाई तो पाई रहेगा, सिक्स कितने बार कट गया, थ्री बार कट गया टू से। ओके तो कितना हो जाएगा यहाँ पे इक्वल्स टू करके यहाँ हो जाएगा टेन इनवर्स टू और कॉस के अंदर कितना हो गया पाई बाई थ्री। तो ये हो गया टेन इनवर्स टू और कॉस पाई बाई थ्री कितना होता है वन बाई टू, टू से टू कैंसिल हो गया, टेन इनवर्स वन बचा, तो आंसर कितना आ गया पाई बाई फोर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ देखिए स्क्रीन पे अपने, ये है आपके सामने क्वेश्चन नंबर आठ, ए टू क्रॉस टू आव्यूह की रचना कीजिए ए आई जे, जिसमें ए आई जे के एलिमेंट आई प्लस जे का होल स्क्वायर अपॉन टू द्वारा प्रदत्त किया जाता है। चलिए काफ़ी सरल क्वेश्चन आया है, तो क्वेश्चन नंबर आठवां सॉल्व करते हैं। ये आ गया क्वेश्चन नंबर आठवां, क्या दिया गया है ए आई जे बराबर आई प्लस जे का whole square divided by two, ये आपसे पूछा गया है। और आपके पास कितने का मैट्रिक्स बनाना है आपको टू क्रॉस टू का, तो टू क्रॉस टू के अंदर चार एलिमेंट होंगे, A one one, A one two, A two one और ए टू टू। ठीक है, तो आपको ए वन वन चाहिए है, ए वन वन मतलब आई की जगह वन और जे की जगह भी वन, तो वन प्लस वन का होल स्क्वायर अपॉन टू, तो दो का स्क्वायर चार बटे दो कितना आ गया, दो आ जाएगा। <clears throat> तो आंसर में पहला एलिमेंट कितना आ गया दो। फिर इसके बाद कितना आ जाएगा देखिए one plus two, one plus two हो जाएगा थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन और नाइन बाई टू, तो ये हो गया नाइन बाई टू। अगला टू और वन में भी कितना आ जाएगा नाइन बाई टू, और टू और टू यानी चार का स्क्वायर कितना हो गया सोलह, और सोलह बटे दो बराबर कितना हो गया आठ। तो आंसर चेक कर लीजिए, जिनका ये आंसर आया बिल्कुल सही है। चलिए इसके बाद और वाला क्वेश्चन देखिए, और वाले क्वेश्चन में कहा गया है, क्या कहा गया देख तो लें भाई पहले हम। तो ये देखिए दिया गया है कि ए बराबर इतना है और बी बराबर इतना है। ओके, तो आपको साबित करना है हम्म कि ए प्लस बी का होल ट्रांसपोज। तो देखिए सबसे पहली बात ये है भाई साहब कि ये कुछ गड़बड़ी लग रही है इस क्वेश्चन में, क्योंकि ए और बी तो ऐड हो नहीं पाएँगे, तो मेरे ख्याल से ये ए ट्रांसपोज है। ओके, तो ये इसे ए ट्रांसपोज होना था, ए ट्रांसपोज इतना हुआ है, और फिर हमको शो करना है कि ए प्लस बी का transpose equal to A transpose, यहाँ पे A transpose plus B transpose आएगा। ठीक है, तो आइए इसको कैसे सॉल्व करते हैं देख लेते हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा सा गलत मिस प्रिंट हो गया, प्रिंट इसमें गलत हो गया था।
हम्म तो देखिए क्या दिया हुआ है हमारे पास, हमारे पास दिया है A transpose equal to three minus one zero और फोर टू वन, ये दिया गया है। ओके, एंड बी कितना दिया गया है हमको, दी बी दिया गया है माइनस वन टू वन और वन टू थ्री, ये बी के मान दी गई है। तो ए ट्रांसपोज से सबसे पहले ए निकाली, तो ए निकालने के लिए क्या करेंगे, ए ट्रांसपोज का फिर से ट्रांसपोज कर दो, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा minus three, sorry three minus one zero और कितना हो जाएगा फोर टू वन, ये हो गया ए। और बी कितना दिया है, बी तो दिया ही हुआ है आपके पास, जो दिया है बी इक्वल टू कितना है आपके पास में माइनस वन टू वन और वन टू थ्री। अब आपके पास क्या साबित करना है आपको कि ए प्लस बी का whole transpose equal to A transpose plus B transpose. तो चलिए ए प्लस बी का होल ट्रांसपोज निकालने, तो ए प्लस बी पहले कर लो, तो तीन में माइनस एक जोड़ोगे कितना आएगा, दो आएगा, माइनस वन प्लस टू कितना आएगा, one, zero plus one one हो जाएगा, फोर प्लस वन कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, टू प्लस टू फोर हो गया और एक प्लस तीन कितना हो गया, चार का ट्रांसपोज। तो आंसर कितना आ गया देखिए जी, दो एक एक और पाँच चार और चार, ये आ चुका है ए प्लस बी का ट्रांसपोज। Now A transpose और बी ट्रांसपोज को अलग अलग लेकर के देख लीजिए, A transpose plus B transpose. A transpose यहाँ से निकालेंगे, देखिए कितना आएगा, यहाँ से ए ट्रांसपोज आप ऊपर से देख करके निकालिए, पहले भी था हमारे पास minus sorry three minus one zero और फोर टू वन, ये है ए ट्रांसपोज। और बी ट्रांसपोज यदि देखा जाए तो कितना हो जाएगा, माइनस वन टू वन और वन टू और कितना थ्री। चलिए इसको ऐड कर दीजिए, तो थ्री माइनस वन कितना हो गया, टू हो गया, फोर प्लस वन कितना फाइव हो गया, माइनस एक प्लस दो एक हो गया, दो और दो चार हो गया, एक प्लस जीरो कितना हो गया, एक हो गया, और तीन प्लस एक कितना हो गया, चार हो गया। देखिए ये अपने पास में एल एच एस है और ये अपने पास में आर एच एस है, और L H S equal to कितना आ रहा है, आर एच एस आ रहा है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आराम से सॉल्व हो जाएगा। चलिए ये भी हो गया। अब इसके बाद कह रहा है कि फलन x इक्वल टू थ्री के f x equal to two x square minus one के सांतत्य की जांच कीजिए। So so simple guys, it is f x equal to x two x square minus x पर सांतत्य की जांच करना है, ठीक है ना। तो कैसे कर लेंगे भाई, ब-, बड़ा आसान काम है इसको सॉल्व करना। देखिए कैसे करते हैं इसको बता देता हूँ मैं आपको। चलिए क्वेश्चन नंबर कौन चल रहा है, क्वेश्चन नंबर नाइन चल रहा है, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर नाइन। आपको बताना है कि इसके सांतत्य की जांच कैसे होगी। तो x इक्वल टू थ्री पर f x equal to two x square minus one, f x equal to है भैया two x square minus one. अब x इक्वल टू थ्री पर तो सबसे पहले फंक्शन की वैल्यू चेक कर लो, तो टू को थ्री का स्क्वायर हुआ दोनों अठारह माइनस एक मतलब सत्रह, और इसके बाद limit x tends to three पे चेक कर लो, तो limit x tends to three किस पे लगेगी, two x square minus one, तो ये भी दोनों अठारह माइनस एक मतलब कि सत्रह। तो आप देखिए ध्यान से, सीमा का मान फलन के मान के बराबर आ रहा है, अतः जो दिया गया फलन है x equal to three पर क्या होगा, सतत होगा। दिया गया फलन x equal to three पर सतत होगा, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नौ के और वाला पार्ट क्या दिया है, क्वेश्चन नौ के और वाला पार्ट दिया गया है y is equal to two under root cot x square, तो डी बाई डी एक्स का मान ज्ञात कीजिए। चलिए तो y is equal to कितना दिया गया है, two under root cot of x का स्क्वायर, तो इसको मैं लिख सकता हूँ y बराबर टू और कॉट ऑफ एक्स स्क्वायर की होल पावर कितना, वन बाई टू, ठीक है ना। तो इसको सॉल्व करते हैं, देखिए d y by d x कर देता हूँ मैं, तो टू बाहर आ जाएगा, इसको टी ले लीजिए तो क्या हो जाएगा एन टी की power n minus one, one upon two minus one और साथ में आएगा d t by d x, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, ये कितना हो गया d by d x equal to हो गया कॉट स्क्वायर एक्स की पावर, हम्म, सॉरी टी की पावर कितनी one upon two minus one, मतलब कितना माइनस वन बाई टू, मतलब <clears throat> one upon under root T, और टी की वैल्यू क्या है कॉट ऑफ एक्स स्क्वायर है, और d by d t sorry d by d x है, और अंडर रूट के क्या बन गया कॉट ऑफ एक्स स्क्वायर। चलिए तो one upon under root cot x square यहाँ तक तो ठीक है, और कॉट एक्स स्क्वायर का कॉट का डिफरेंशिएशन क्या होता है, कॉट एक्स का कितना होता है माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, तो यहाँ पे कॉट का हो जाएगा minus cosec square x square, और फिर एक्स स्क्वायर का कितना हो जाएगा टू एक्स। तो इसका आंसर कितना आएगा फाइनली, इसका आंसर आएगा minus two x into cosec cosec x square और डिवाइडेड में कितना आएगा under root of cot x square, ये आएगा आंसर। ओके, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कंटिन्यू करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन के दोनों पार्ट कर लिए हम लोगों ने। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास question number ten. Question number ten कह रहा है एक वृत्त की त्रिज्या समान रूप से तीन सेंटीमीटर प्रति सेकंड की दर से बढ़ रही है, तो ज्ञात कीजिए कि वृत्त का क्षेत्रफल किस दर से बढ़ रहा है जबकि त्रिज्या दस सेंटीमीटर दी गई है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर टेन हमारे पास है करना है। क्या क्या दिया है देखिए, यहाँ पर दिया गया है वृत्त की त्रिज्या की समान रूप से दर, मतलब D R by D T आपको दे रखा है कितना, तीन सेंटीमीटर पर सेकेंड आपको दे रखा गया है, तीन सेंटीमीटर पर सेकेंड की दर से बढ़ रही है। अब कह रहा वृत्त का क्षेत्रफल किस दर से बढ़ रहा है अगर त्रिज्या सेंटीमीटर है, तो आपके पास पूछ रहा है D A by D T आपसे पूछ रहा है, ठीक है ना। तो डी बाई डी टी आप कर दीजिए कितना, पाई आर स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू पाई आर और D R by D T, तो टू हो जाएगा, पाई हो गया, आर हो गया, और D R by D T की वैल्यू कितनी दी गई है, थ्री दी गई है। और हमसे कब पूछ रहा है, जिस समय D A by D T हमसे पूछ रहा है जिस समय आर का मान कितने सेंटीमीटर है, जिस समय आर का मान जो है दस सेंटीमीटर क्वेश्चन में किया गया है, आर का मान टेन है। तो चलिए टू इंटू थ्री कितना हो गया, सिक्स पाई इंटू टेन, तो आंसर कितना होगा sixty pi centimetre square per second, क्योंकि छः पाई हो गया और आर का मान दस है, तो सिक्सटी पाई centimetre square per second. तो ये भी सवाल हो गया, बहुत अच्छा सा इजी सा सवाल। वह अंतराल ज्ञात कीजिए जिसमें फलन वर्धमान या ह्रासमान है। हाँ, ये थोड़ा सा अच्छा सवाल आया है। इसमें अंतराल ज्ञात करना है जिसमें कि फलन जो है वर्धमान या ह्रासमान है। तो वर्धमान या ह्रासमान होने के लिए इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग होने का केस यहाँ पे अपन को डिस्कस करना है। तो अपने पास देखिए फलन क्या दिया हुआ है, फलन दिया x square minus four x plus six. तो एफ एक्स इक्वल टू अपन ने लिख लिया x square minus four x plus six. तो f dash x equal to zero कर दिया, एफ डैश एक्स निकालिए कितना हो गया टू एक्स माइनस फोर, और f dash x equal to कितना करते हैं जीरो, यानी two x minus four equal to zero. तो two x equal to four मतलब एक्स इक्वल टू कितना आ गया टू। तो दो कंडीशन बनेगी अपने पास में, एक्स इक्वल टू टू, और देखिए ये री, ये जो अपने पास है ये बहुपद फलन दिया गया है, तो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी का इसका डोमेन बनता है, बीच में पॉइंट क्या हो चुका है टू। तो दो कंडीशन बनी है, एक एक्स ग्रेटर देन टू और दूसरा बना है एक्स लेस देन टू, ठीक है ना, एक्स ग्रेटर देन टू और एक एक्स लेस देन टू। तो चलिए देखते हैं नेचर, फिर पता लगाएँगे वर्धमान और ह्रासमान कहाँ पर है। तो यहाँ पर लिखेंगे अंतराल, क्या लिखेंगे इसमें लिखेंगे अंतराल। एक अंतराल कितना अब निकल करके आ रहा है माइनस इन्फिनिटी से लेकर टू, और दूसरा निकल रहा है टू से लेके इन्फिनिटी। और यहाँ क्या लिखते हैं एफ डैश एक्स का चिन्ह, एफ डैश एक्स का चिन्ह, और यहाँ क्या लिखते हैं एफ एक्स की प्रकृति, फलन की प्रकृति। चलिए तो फलन की प्रकृति डिस्कस करेंगे यहाँ पे। तो एफ डैश एक्स का चिन्ह, तो अपने पास एफ डैश एक्स कितना निकला है देखिए, एफ डैश एक्स जो हमारे पास आया है वो आया है two x minus four, f dash x आया है टू एक्स माइनस फोर। तो माइनस इन्फिनिटी से लेकर टू, टू के बीच का कोई पॉइंट ले लो, सपोज जीरो ले लो, तो जीरो पर देखिए कितनी होगी इसकी वैल्यू एफ डैश एक्स की, टू इंटू जीरो और माइनस का फोर मतलब हो गई निगेटिव, तो इसकी वैल्यू क्या हो गई निगेटिव। तो फलन की प्रकृति कैसी होगी ह्रासमान, तो कैसी प्रकृति होगी ह्रासमान। दूसरा देखते हैं टू से लेकर इन्फिनिटी के बीच का कोई पॉइंट ले लीजिए, थ्री ले लीजिए, तो एक्स टू पे थ्री पर कितना लेंगे two into three, f dash x कितना निकलेगा थ्री पर two into three minus four, छः माइनस फोर मतलब दो पॉजिटिव, तो इस पर चिन्ह कैसा आ रहा है पॉजिटिव। तो सो सिंपल क्वेश्चन यहाँ पर ये हो जाएगा वर्धमान। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ हो चुका है हमारे पास, नौ के दोनों पार्ट हमने कर लिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ये भी इसी चैप्टर से आया है। ऐसी दो संख्या ज्ञात कीजिए जिनका योग चौबीस है तथा गुणनफल उच्चतम है। चलिए तो कैसे सॉल्व करेंगे मान लेते हैं, पहले हेडिंग डाल दूं मैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह चल रहा है भाई साहब। ओके, क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है कि ऐसी दो संख्याएँ ज्ञात कीजिए जिसका योग चौबीस है। तो x प्लस वाई दोनों का योग कितना है चौबीस है, तो y बराबर कितना हो गया चौबीस माइनस एक्स, और दोनों का गुणन को हमको उच्चतम करना है, तो पी एक्स बराबर हो जाएगा, दोनों का गुणन p बराबर कितना होगा x इंटू वाई, तो p बराबर कितना हो जाएगा x पहला और दूसरी नंबर कितनी है चौबीस माइनस एक्स। हल कर दीजिए तो p बराबर कितना हो गया चौबीस एक्स माइनस एक्स का स्क्वायर।
ओके, ये हो चुका है हमारे पास में P। अब कह रहा है भाई इसका गुणन उच्चतम है तो एक काम करिए, इसको P डैश एक्स निकाल लीजिए। P dash x equal to कितना हो जाएगा, चौबीस माइनस का टू एक्स, और उच्चतम निम्नतम के लिए P डैश एक्स बराबर जीरो करना पड़ेगा, बट उसके पहले लगे हाथों पी डबल डैश एक्स निकाल लीजिए। तो चौबीस का हो गया जीरो, इसका हो गया माइनस टू, मतलब कितना हो गया माइनस टू। अब पी डैश एक्स को जीरो के इक्वल दिखाइए तो चौबीस माइनस टू एक्स बराबर जीरो, यानी चौबीस बराबर हो गया कितना टू एक्स, तो एक्स बराबर कितना हो गया बारह, एक्स बराबर कितना हो गया बारह। और इस एक्स इक्वल टू बारह पर पी डबल डैश बारह रखिए और पी डबल डैश बारह कितना आ गया माइनस दो, मतलब माइनस दो आया है, मतलब ये कौन सा बिंदु है, ये उच्चिष्ट बिंदु है। कौन सा बिंदु है ये, उच्चिष्ट बिंदु है। मतलब उच्चिष्ट बिंदु मतलब इस गुणन का अधिकतम मान जो आपको मिलेगा वो x इक्वल टू बारह पर मिलेगा। तो x इक्वल टू बारह क्या हो गया, उच्चिष्ट बिंदु। तो एक संख्या आपके पास आ गई x इक्वल टू बारह। दूसरी संख्या क्या मिलनी थी, y इक्वल टू चौबीस माइनस एक्स। दूसरी संख्या थी y बराबर चौबीस माइनस एक्स, तो y बराबर हो गया चौबीस माइनस का बारह, तो आंसर कितना हो गया बारह। ठीक है ना। तो आंसर संख्याएं क्या हो गई हैं, x इक्वल टू बारह और y इक्वल टू बारह। दो संख्याओं की बात की जाए तो x इक्वल टू बारह और y इक्वल टू बारह। चलिए ये हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, एक परिवर्तनशील घन का किनारा तीन सेंटीमीटर प्रति सेकंड की दर से बढ़ रहा है, घन का आयतन किस दर से बढ़ रहा है जबकि घन का किनारा दस सेंटीमीटर लंबा है। चलिए इसी का और वाला क्वेश्चन है, ये भी रेट मेजरमेंट का क्वेश्चन है, मतलब दर परिवर्तन इसमें भी हमें ज्ञात करनी है। तो चलिए इसके और वाला क्वेश्चन है, अब इसको सॉल्व करते हैं। क्या कह रहा है भाई साहब कि एक परिवर्तनशील का घन, तो मान लीजिए आपके पास एक घन है और घन की सभी भुजाएं बराबर होती हैं। आप घन की एक भुजा को x मान लीजिए, एक घन भुजा को कितना मान लीजिए x, ठीक है ना। तो क्या दिखा है, एक परिवर्तनशील घन की जो भुजा है वो तीन सेंटीमीटर प्रति सेकंड के रूप से बढ़ रही है। ओके, तो किनारा कह लो, भुजा कह लो, तो d x by d t बराबर कितना दिया है, तीन सेंटीमीटर पर सेकेंड। घन का आयतन किस दर से बढ़ रहा होगा जबकि भुजा दी गई है दस सेंटीमीटर। तो आयतन निकालना है तो हम लोग जानते हैं घन का आयतन होता है लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, मतलब x into x into x बराबर एक्स क्यूब। तो हमें निकालना है d v by d t, तो चलो डी बाई डी टी और एक्स क्यूब कर देंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा three x square into d x upon d t. तो थ्री एक्स स्क्वायर हो गया और d x upon d t की वैल्यू कितनी दी गई अपन को तीन, तो ये कितना हो गया नाइन एक्स स्क्वायर। एक्स का मान पुट कर दीजिए, एक्स का मान दस है तो नौ गुणे दस का स्क्वायर यानी कि नौ सौ सेंटीमीटर क्यूबिक प्रति सेकेंड आंसर आएगा। तो इसका आंसर कितना है, नौ गुणे दस का स्क्वायर हो गया ना, दस ही तो थी साइड इसकी, दस साइड दी गई थी। देखो यहाँ पे, ये देखो दस सेंटीमीटर लंबा है तो किस दर से निकल रहा है आंसर, आंसर इसका आ गया है नौ सौ सेंटीमीटर क्यूबिक प्रति सेकेंड इसका आंसर आ गया। चलिए ये हो गया है। क्वेश्चन नंबर बारहवें पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर बारह सॉल्व करेंगे।
<clears throat> ठीक है, इंटीग्रेशन का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह बारह। चलो तो सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर बारह को, ले लो भाई। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, आ जाओ भाई मैदान पे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कैसे सॉल्व होगा, देखिए साइन ऑफ है और यहाँ पे क्या है भैया, टेन इनवर्स एक्स है और नीचे है वन प्लस एक्स का स्क्वायर को यहाँ पे डी एक्स है। बहुत बढ़िया। तो क्या करोगे भाई साहब, देखो कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना दिख रहा है, तो टेन इनवर्स एक्स को टी ले लो। तो लिखो सबसे पहले लेट टेन इनवर्स एक्स बराबर हो गया टी, कर दो differentiation d t by d x equal to हो गया कितना, one upon one plus x square. तो one upon one plus x square और साथ में डी एक्स बराबर कितना बन गया डी टी, मतलब इतना part one upon one x square d x कितना बन गया डी टी। तो ये हो गया साइन, यहाँ पे टी और यहाँ पर कितना हो गया डी टी, क्योंकि d x upon one plus x square हो गया डी टी। चलिए ओके, आपने इसको टी ले लिया था, ये डी टी बन गया। साइन टी का इंटीग्रेशन कितना होता है, साइन टी का डिफरेंशिएशन होता है कॉस टी और साइन टी का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस टी। तो यह हो गया minus of cos t. Okay, अब देखिए यहाँ पे माइनस कॉस टी हो चुका है, प्लस सी लगा दीजिए, तो यहाँ पे माइनस कॉस ऑफ टी की वैल्यू पुट कर दीजिए। टी कितना है भाई साहब, टेन इनवर्स एक्स प्लस कितना हो गया सी। अब ज़्यादा इसको अगर आप सिंप्लीफाई करना चाहते हैं, हालाँकि प्रूफ that का क्वेश्चन नहीं है, तो आप इसको यहीं पर छोड़ सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। Minus of cos tan inverse x plus c. चलो कोई दिक्कत तो नहीं है, देख लें एक बार, क्वेश्चन नहीं है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई साहब, क्वेश्चन बारहवें का और वाला पार्ट। क्वेश्चन बारहवें का और वाला पार्ट क्या दे रखा है देखिए, पहले क्वेश्चन पेपर में देख लूँ मैं। ये वाला तो हो गया डन। क्वेश्चन बारहवें का और वाला पार्ट है three x upon one plus two x की पावर फोर। तो चलिए integration three x upon one plus two x की पावर फोर का क्या है, डी एक्स है। ओके ओके ओके, चलिए ध्यान से देखिए, one upon two x plus x की पावर फोर का यहाँ पे डी एक्स है, तो मुझे क्या करना चाहिए, आ, यदि मैं यहाँ से टू कॉमन ले लूँ, यदि मैं यहाँ से टू कॉमन ले लूँ और ऊपर से थ्री कॉमन ले लूँ, एक तो सीन वो भी बन सकता है, दो चौके आठ बन रहा है। चलो मैं टू कॉमन ले लेता हूँ सबसे पहले, तो थोड़ा सा राहत मिलेगी। देखिए ऊपर से थ्री कॉमन लिया, नीचे से टू कॉमन ले लिया, तो ऊपर कितना बन गया एक्स डी एक्स है। ओके, और नीचे से मैंने टू कॉमन ले रखा है, तो ये कितना हो जाएगा one by two plus x की पावर फोर। ओके, बहुत बढ़िया बात है। तो थ्री बाई टू इधर पे बनाया और यहाँ पे है एक्स डी एक्स, और ये देखिए इसे मैं लिख सकता हूँ एक्स स्क्वायर का whole square plus one by two. अब ठीक है, अब मजे की बात देखो भाई, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होना चाहिए, टू एक्स। तो एक काम करा मैंने यहाँ पे टू एक्स कर दिया है, टू का मल्टीप्लाई कर दिया और टू का मल्टीप्लाई का हिसाब बराबर करने के लिए यहाँ पे टू का डिवाइड कर दिया। तो ये कितना बन गया, ये बन गया तीन की पावर चार, ऊपर हो गया टू एक्स डी एक्स और नीचे कितना हो गया, यहाँ हो गया एक्स की पावर एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर प्लस कितना वन बाई टू। अब कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना का फॉर्मेट लग जाएगा। एक्स स्क्वायर को टी ले लीजिए, x square equal to t suppose कर लिया, तो d t by d x equal to कितना हो गया टू एक्स।
तो two x d x equal to कितना हो गया भाई, डी टी हो गया है, ठीक है ना। तो ये हो गया कितना, three by four two x d x equal to d t हो गया है, एक्स स्क्वायर मतलब टी और प्लस वन बाई टू। देखिए एक काम करिए, यहाँ पे वन बाई टू को आप वन बाई रूट टू का होल स्क्वायर लिख दीजिए। अब x square plus a square का इंटीग्रेशन होता है one upon a tan inverse x upon a, okay. तो one upon a, one upon a की जगह कितना है रूट टू, एक मिनट, वन अपॉन ए, ए की जगह कितना है one by root two tan inverse t upon one by root two, तो वन बाई रूट टू पलट करके कहाँ आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा टू रूट टी। तो चलिए इसको थोड़ा और सॉल्व कर लूँ, तो ये कितना हो जाएगा थ्री रूट टू पलट करके अपॉन में फोर आ गया है और टेन इनवर्स रूट टू है, और टी की जगह मुझे क्या वैल्यू पुट करनी है, टी की जगह मैंने क्या लिया था एक्स स्क्वायर, तो under root two x square plus c, ये हमारा आंसर होगा आधा टेढ़ा सा, ठीक है ना। Three root two by four और tan inverse under root two और यहाँ पे कितना हो जाएगा टी की जगह एक्स स्क्वायर, ओके बिल्कुल सही। चलो जी ये भी हो गया अपने पास। कौन सा वाला क्वेश्चन था ये, और वाला, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन थर्टीन पढ़ते हैं। थर्टीन क्वेश्चन दिया गया है सदिश इतने और इतने के योगफल के अनुदिश मात्रक सदिश, तो दो सदिश हैं, दोनों को जोड़ लेना है और उसके अनुदिश मात्रक सदिश। तो चलिए देखिए पहला सदिश मेरे पास कितना दिया गया है, कौन सा क्वेश्चन लगा रहा हूँ, question number thirteen. Question number thirteen का पहला सदिश मेरे पास दिया गया है, सदिश ए बराबर दिया गया है two i cap plus two j cap minus five k cap, पहला सदिश। और दूसरा सदिश दिया गया है वेक्टर बी बराबर two i cap plus j cap plus three k cap, two i cap plus j cap plus three k cap, ये दूसरा सदिश दे दिया गया। पहले इनका योगफल निकालो तो क्या बन जाएगा, A plus B, A plus B बराबर दो और दो चार आई कैप, दो और एक तीन जे कैप और माइनस का पाँच प्लस का तीन मतलब माइनस का दो के कैप। और ए प्लस बी का एक नया नाम दे दो, अच्छा लगता है सी नाम। अब कह रहा है इसके अनुदिश यानी सी के अनुदिश इकाई सदिश, तो भैया सी के अनुदिश इकाई सदिश कितना होगा, सी कैप होगा। सी कैप बराबर सदिश C upon mod of C, okay. सदिश सी कितना है, four i cap plus three j cap minus का two k cap upon mod of C कितना हो जाएगा, अंडर रूट सोलह प्लस तीन का स्क्वायर नौ प्लस चार, सोलह नौ पच्चीस चार उनतीस, तो आंसर हो गया four i cap plus three j cap minus two k cap upon under root twenty nine. ये होगा आपका आंसर, ये हो गया अनुदिश मात्रक सदिश। चलिए बहुत बढ़िया सवाल था। <clears throat> अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदहवें का तेरहवें का और वाला पार्ट, ठीक ना। तेरहवें का और वाले पार्ट में देखिए सदिश इतने और इतने के बीच का आपको कोण ज्ञात करना है। तो दो सदिश आपके पास दिए गए हैं, और वाला पार्ट करने जा रहे हैं। दो सदिश आपके पास दिए गए हैं, पहला सदिश दिया गया है ए बराबर है i cap plus j cap minus k cap और सदिश बी बराबर दिया गया है क्या, I cap minus J cap plus कितना? के कैप। तो कंडीशन क्या होती है देखिए, इसका A one B one C one, इसका A two B two C two. तो कॉस थीटा बराबर होता है A dot B upon mod of A mod of B. तो ए डॉट बी गुणा कर लीजिए तो एक गुणे एक एक हो गया, माइनस एक गुणे प्लस एक गुणे माइनस एक माइनस एक हो गया, और माइनस एक गुणे माइनस एक माइनस एक हो गया। ओके, यहाँ पे मॉड लगता है, दोनों के बीच का एक्यूट एंगल आता है जब, ठीक है। तो यहाँ पे एक बार फिर से चेक कर लीजिए, वन इंटू वन, फिर one into minus one minus one, और फिर minus one into plus one minus one upon under root, ये हो जाएगा थ्री और ये भी हो जाएगा कितना थ्री, और यहाँ पे मॉड लगा दीजिए, एक्यूट एंगल आपको निकालना है दोनों रेखाओं के, दोनों सदिशों के बीच का। तो कॉस थीटा बराबर वन में से वन कट गए, answer minus one upon root three, ठीक है ना। तो कॉस थीटा बराबर, तो cos theta is equal to हो जाएगा one by root three mod लेकर के। एक्यूट एंगल अगर आप समकोण की बात करेंगे तो इस तरीके से आ जाएगा, दोनों सदिशों के बीच का कोण आ गया। चलिए अगला समीकरण है, हम्म अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए कौन सा वाला है, ये बिंदुओं एक जीरो दो, एक जीरो दो और तीन चार छः से होकर के जाने वाली रेखा का सदिश समीकरण ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर दो रेखाएँ हैं, दो बिंदु हैं, इनसे होकर के जाने वाली रेखा का सदिश समीकरण हमें निकालना है। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, चौदह। चलिए चौदहवां क्वेश्चन हल करेंगे। क्या कह रहा है देखिए, आपके पास दो बिंदु हैं, एक बिंदु है आपके पास कितना, माइनस वन जीरो टू, और दूसरा बिंदु क्या है आपके पास तीन और चार और छः। आपको सदिश समीकरण मैंने बताया था, वेक्टर आर बराबर vector A plus lambda vector B minus vector A. तो ए वेक्टर क्या हो जाएगा, पहला पॉइंट वेक्टर जिससे सदिश जा रहा है, तो minus I cap, okay, plus zero J cap को लिखा जाता नहीं, फिर भी मैं लिख देता हूँ, plus two K cap plus lambda B minus A, मतलब इससे इसको माइनस करो, तो इससे इसको माइनस करोगे क्योंकि इसका स्थिति सदिश बनता है बी वेक्टर, इसका स्थिति सदिश बनता है ए वेक्टर। ओके, तो तीन माइनस माइनस एक मतलब कि चार का आई कैप, चार माइनस जीरो मतलब प्लस चार का जे कैप और प्लस चार का के कैप। तो उत्तर मिलान कर लीजिए अपना, आंसर आएगा minus I cap plus zero J cap plus two K cap plus lambda गुना चार आई कैप प्लस चार जे कैप प्लस चार के कैप, ये होगा आपका सदिश। हम्म चलिए चौदहवें का और वाला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है भाई साहब। और वाला क्वेश्चन कह रहा है कि दर्शाइए कि बिंदु, हम्म हाँ और वाला कह रहा है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कह रहा है दर्शाइए कि ये इस बिंदु से जाने वाली रेखा बिंदुओं इतने से जाने वाली रेखा पर लंब है, मतलब दो रेखाओं के लंबवत वाली कंडीशन अपन को साबित करनी है। तो देखिए जी दो रेखाएँ सबसे पहले आपके पास में, दो रेखाएँ बिंदु बिंदु से जा रही हैं। पहली रेखा जा रही है one comma minus one comma two और दूसरी रेखा जा रही है किससे, three comma four comma minus two. तो सबसे पहले इनके दिक अनुपात निकाल लीजिए, तो इनके दिक अनुपात कितने निकलेंगे, तीन माइनस एक।
Eight x two minus x one ऐसे ही निकलता है ना, इसको बोलते हैं ए वन। तो क्या होगा, तीन माइनस एक यानी कि दो, ऐसे बी वन कितना निकलेगा, बी वन इसका निकलेगा चार माइनस माइनस एक यानी कि प्लस का पाँच, और सी वन कैसे निकलेगा, सी वन निकलेगा माइनस दो माइनस दो यानी कि माइनस का चार। और कह रहा है कि इसके लंबवत रेखा है कोई, वो भी दो बिंदुओं से जा रही है, हम्म वो भी दो बिंदु से जा रही है। पहला बिंदु कितना है, zero three two, zero three और टू, और दूसरा बिंदु कितना भाई साहब अपने पास, तीन पाँच छः, तीन पाँच और छः। चलिए तो इसके दिक अनुपात निकाल लीजिए, इसके दिक अनुपात होंगे A two B two C two, तो A two B two C two x two minus x one, तीन में से जीरो गए तीन, पाँच में से तीन गए दो और छः में से दो गए चार। चलिए अब परपेंडिकुलरिटी की कंडीशन क्या होती है, perpendicular A one A two plus B one B two plus C one C two, जो होना चाहिए जीरो होना चाहिए, ठीक है ना। तो चलो खेलते हैं A one A two B one B two C one C two, तो तीन गुणे दो, तीन गुणे दो पहला प्लस दो गुणे पाँच दूसरा प्लस चार गुणे माइनस का चार, देखते हैं कितना आता है, तीन दूने छः, दो पंचे दस और माइनस का सोलह बराबर जीरो, जीरो बराबर जीरो, मतलब बिल्कुल सत्य है कि ये जो रेखाएँ हैं आपस में लंबवत हैं। हम्म चलिए तो दूसरा पार्ट भी हो गया, सिद्ध करना था कि लंबवत हैं, ये भी हो गया। अगला क्वेश्चन पंद्रहवां क्वेश्चन, उस समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी संलग्न भुजाएँ इतनी हैं। हम्म चलिए तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिसकी संलग्न भुजाएँ आपको दी गई हैं। चलिए कौन सा क्वेश्चन नंबर है, क्वेश्चन नंबर है पंद्रह। तो पहली भुजा आपको दी गई है, पहली भुजा सदिश ए बराबर आपको दी गई है three i cap plus J cap plus four K cap, पहली भुजा ये दी गई है। दूसरी सदिश क्या दी गई है, दूसरी भुजा दी गई है आपके पास में I cap minus J cap और I cap minus J cap plus K cap, ये आपको भुजा दी गई है। तो कह रहा है कि उस समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए कि जिसकी भुजाएँ इतनी इतनी दो दी गई हैं। तो भैया समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल का फॉर्मूला लगा लो, कितना होता है, एरिया बराबर होता है mod of A cross B. Okay, तो इसका फॉर्मूला लगा दीजिए, आपके पास इसका आंसर आ जाएगा mod of A cross B का करके। चलिए ये हो गया। इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा है। X square plus Y square बराबर ए स्क्वायर से घिरे क्षेत्रफल का क्षेत्र ज्ञात कीजिए। तो क्या करेंगे, वाई स्क्वायर फलन बनाएँगे सबसे पहले, वाई स्क्वायर बराबर हो जाएगा कितना, A square minus X square, फिर वाई बराबर हो जाएगा under root A square minus X square. हल कर दीजिए, समझ में आ जाएगा आपको। वाई डी एक्स कर दीजिए, हम्म, और लिमिट जीरो से लेके ए कर दीजिए। और क्या करेंगे इसमें भाई, चार का गुणा कर दीजिएगा क्योंकि चार भाग में रहेगा क्षेत्रफल। चलिए अगला क्वेश्चन है X square upon sixteen Y square upon nine से घिरे क्षेत्रफल, बिल्कुल सेम प्रोसेस इसमें भी करनी है।
अगला समीकरण है अवकल समीकरण d by d x equal to one plus y square upon one plus x square का व्यापक हल ज्ञात कीजिए। कोई सिंपल है भाई, x के साथ x को ले जाओ, y के साथ y को ले जाओ, हल कर दो, कुछ नया नहीं है, इजी क्वेश्चन है। अगला समीकरण है अवकल समीकरण टू, ये देखिए ये किससे होगा भाई साहब, ये बनेगा वो आपका लीनियर इक्वेशन यानी कि रैखिक समीकरण बनेगा। चलो थोड़ा सा इसको हल कर देता हूँ, क्वेश्चन नंबर सत्रह ना, हम्म चलो क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लो थोड़ा सा, और आपको कोई दिक्कत हो रही हो इसमें तो उनको कमेंट करिएगा, मैं उनको पूरा कर दूंगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है x d by d x plus two y equal to x square. तो क्या करो, पहले एक्स का पूरे में भाग दे दो, तो d y by d x plus two okay upon x into y ऐसा लिख दो, अपॉन में कितना हो गया एक्स। अब देखो ये कैसा फॉर्म बन चुका है, ये बन चुका है d by d x plus p y equal to q में, जहाँ पर पी के नज़ारे क्या हैं टू अपॉन एक्स और क्यू के नज़ारे क्या हैं अपने पास एक्स। अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल लो, इंटीग्रेटिंग फैक्टर होता है ई की power integration p d x, यानी ई की पावर टू अपॉन एक्स और यहाँ पे डी एक्स, तो देखो ई की पावर टू बाहर आएगा, केवल one upon x d x बन जाएगा, तो ई की पावर टू और इसका कितना हो गया लॉग एक्स। चलो तो ई की पावर इसको क्या लिख सकता हूँ, लॉग एक्स का स्क्वायर, ई से लॉग कैंसिल हो गया, कितना बच गया एक्स स्क्वायर, ई से लॉग कैंसिल होने के बाद अपने पास बच गया एक्स स्क्वायर। अब इसके बाद सोल्यूशन होता है इसका q into I F is equal to integration of sorry y into I F equal to integration of q into I F और डी एक्स प्लस सी, ये इसका आंसर हुआ करता है। तो y into I F कितना निकला है x square equal to q कितना है भाई साहब, q इस क्वेश्चन में अपने पास देखो ध्यान से x था, q अपने पास कितना था x था, और I F कितना निकला है एक्स स्क्वायर और यहाँ पे d x plus c. So simple question आसान होता जा रहा है, y into x square equal to integration of x cube d x plus c, तो y into x square equal to x cube का इंटीग्रेशन कितना एक्स की power four upon four plus कितना सी, तो y इक्वल टू कितना हो गया एक्स की power four upon four x square plus c upon x square. X square से दो पावर कैंसिल हो गई, तो y equal to x square बटे चार plus c upon x square, ये होगा इसका आंसर, एक्स स्क्वायर बटे चार plus c upon x square. ठीक, चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, वक्र y equal to x square तथा रेखा y इक्वल टू चार के द्वारा घेरे गए क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो वक्र y equal to x square single power y की तरफ है, मतलब ऊपर की तरफ परवलय खुलेगा, और y इक्वल टू चार मतलब इस तरीके की सिचुएशन बन जाएगी। दो वक्रों के बीच का क्षेत्रफल आ चुका है यहाँ पे, ओके। <clears throat> बट सवाल ये है कि भाई ये तो सिलेबस के बाहर था तो कैसे आ गया ये, है ना। नहीं नहीं दो वक्र नहीं, इसमें जुगाड़ हो गया, एक ही वक्र एक तरीके से काउंट हो जाएगा, तो इसलिए शायद ऐसा हो गया ये। चलिए भाई, हम्म, कैसे है वक्र y equal to x square और y इक्वल टू फोर, तो इसको यदि सॉल्व किया जाए तो देखते हैं कौन सा क्वेश्चन नंबर है अपने पास में। क्वेश्चन नंबर सो अठारहवां, सोलह, सत्रह, अठारह, क्वेश्चन नंबर अठारह। तो एक वक्त अपने पास क्या है, y equal to x square. तो y equal to x square क्या होता है, y की पावर सिंगल पावर की तरफ जाएगा ये कर y equal to x square. दूसरा क्या दिया, y इक्वल टू फोर, दूसरी लाइन दी गई है y इक्वल टू फोर। तो कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पे, यहाँ पर y एक्सिस के साथ अवकलन समाकलन कर देंगे। Y एक्सिस की लिमिट क्या लगा के जीरो से लेके फोर, तो जीरो से लेकर के फोर यहाँ पे क्या आ जाएगा डी वाई, ओके। और डी वाई है तो किसका यहाँ पे फलन बनेगा एफ वाई। तो एफ वाई कैसे बनाओगे, देखो भाई साहब x square equal to y है तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया अंडर रूट वाई, ठीक है। तो ये हो गया जीरो से लेके फोर अंडर रूट वाई और साथ में डी वाई। तो I hope अब आप इसको हल कर लेंगे, कोई इसमें दिक्कत आपको नहीं आएगी। हम्म, इसको आप अब सॉल्व कर लीजिए। चलिए जीरो से लेके फोर ये हो जाएगा, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया क्वेश्चन नंबर अठारह का पहला पार्ट हो गया। अगला क्वेश्चन है वाई स्क्वायर बराबर nine x, x equal to two और एक्स इक्वल टू फोर। तो ये आपके पास ये कर्व था, यहाँ पे एक लाइन बनेगी एक्स इक्वल टू टू और एक्स इक्वल टू फोर, आपको इसके बीच का क्षेत्रफल चाहिए, ठीक है। फिर क्या ये सत्यापित करिए कि समीकरण ई की पावर माइनस थ्री एक्स इसका समीकरण है। तो क्या करो इससे, इससे आप एक बार d by D x निकाल लो, फिर इसके बाद d two by d x two निकाल लो, और फिर इसके बाद पुट करते जाओ और चेक होता जाएगा इसका आंसर क्या है। हम्म, चलिए अब कह रहा था अवकल समीकरण इतने को हल करना है। देखो जरा ये अवकल समीकरण ये अजीब सा दिया है, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लूँ, बढ़िया क्वेश्चन लग रहा है। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे इसको। हम्म, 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 हम्म। क्वेश्चन नंबर अपने पास है नाइनटीन का अथवा नाइनटीन का और वाला पार्ट, ठीक है ना। क्या क्वेश्चन दे रहा है देखिए, y d x minus x plus two y square d y equal to zero. चलो तो लिखो क्या क्वेश्चन दिया है भाई साहब, y d x minus x plus two y का square d y d y equal to zero. तो एक काम करो, सबसे पहले d y by d x बनाने की या d x by d y बनाने की यहाँ पे कोशिश करो। तो, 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 तो क्या हो जाएगा भाई, चलो पहले d y by d x बनाने की मैं कोशिश करता हूँ। तो यहाँ से आएगा y d x equal to x plus two y square और यहाँ पे डी वाई, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। देखो यार एक चीज़ हो रही है यहाँ पे, यहाँ पे ये जो फंक्शन है ये x में बनता मेरे को दिख रहा है, तो d y by d x से अच्छा d x by d y पे ले जाओ आप इसको। तो d x by d y करेंगे तो x plus two y square upon में कितना आ गया, वाई आ गया। अब ये हो चुका है d x by d y is equal to one upon y times of x plus कितना हो जाएगा ये टू वाई। अब देखिए यहाँ पे तो ये बन चुका अपने पास लीनियर फॉर्म में। कौन सी लीनियर फॉर्म में, D x by D Y is equal to P x plus Q. हाँ, तो ये बन चुका है D x by D Y equal to P x plus Q. तो अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालो इसका, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर ई की पावर पी डी वाई होगा इसका, पी डी वाई तो वन अपॉन वाई और यहाँ पे कितना डी वाई, तो ई की पावर लॉग वाई हो गया। ओके, तो ई से लॉग कैंसिल हो गया, तो I F इसका कितना आ गया वाई। अब इसका सोल्यूशन आप कैसे दोगे, लिखोगे सोल्यूशन हल जिसका दिया जा सकता है can given by, solution can given by कैसे देते हैं, y into I F equals to, तो y multiply by I F, integrating factor is equal to integration Q I F और डी एक्स प्लस सी। तो वाई नहीं चलेगा यहाँ पे, एक्स चलेगा, क्योंकि यहाँ पे इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट वेरिएबल एक्स था, और यहाँ पे क्या चलेगा, डी वाई चलेगा, चेंज हो गया सारा मामला। तो यहाँ पे x into I F, I F कितना निकला है y is equal to Q कितना है भाई साहब, देखिए क्यू, क्यू अपने पास दिया है टू वाई, हम्म, क्यू अपने पास कितना दिया है two y, two y into y, okay I F भी वाई आया है, और यहाँ पे डी वाई प्लस कितना सी। अब आंसर सरल होने वाला है, सिंपल टू हो गया, और वाई स्क्वायर का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा वाई क्यूब बाई थ्री और प्लस सी। चलो भाई होने वाला हल, तो x इक्वल टू रोक लो आंसर, y का भाग दे दो, तो टू अपॉन थ्री, तीन वाई थे तो दो वाई बच जाएँगे, y का square plus c upon y, ये आपका आंसर बनेगा। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस भी अपन ने कर लिया है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख लीजिए, सिंप्लीफाई हो गया। ओके, अब इसके बाद कह रहा है दो रेखाओं के बीच की न्यूनतम दूरी। तो भाई साहब ये अपने पास में ये रेखा दी है, एक ये रेखा दी है, और इसके बीच की न्यूनतम दूरी का फॉर्मूला होता है X two minus X one, Y two minus Y one, Z two minus Z one, A one B one C one और ए टू बी टू और सी टू। बट एक चीज़ देखिए, यहाँ पे ये फार्मूला नहीं लगने वाला है, इसलिए नहीं लगने वाला है क्योंकि यहाँ दोनों जो रेखाएँ हैं ये समानांतर रेखाएँ हैं। बहुत अच्छी बात देखिए, यहाँ पे जो दोनों रेखाएँ यहाँ पे समानांतर रेखाएँ हैं, ये देखिए ये A plus tau vector B और ये वेक्टर बी दोनों सेम है। तो इसमें फार्मूला क्या लगेगा, A cross, okay, A dot, A dot B one cross B two, A dot B one cross B two. Wait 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 wait, थोड़ा सा यहाँ पे भूल गया मैं फार्मूला। हम्म, भाई दोनों का हाँ ए अलग होता है ना, तो B cross A two minus A one, ओके, चलो ऊपर से हल करते हैं इसको। देखो पैरेलल लाइन का फॉर्मूला होता है, क्योंकि दोनों लाइनें का यहाँ पर पैरेलल हैं। देखो कैसे दोनों देखो सेम दिख रही हैं, तो जो दिशात्मक वेक्टर इनके दोनों के सेम है, तो इसलिए इसमें पैरेलल लाइन का फॉर्मूला लगेगा, ठीक है ना। पैरेलल लाइन में क्या लगता है फॉर्मूला, देखो इधर पे आता है नीचे एक ही वेक्टर का मॉड आता है, मॉड बी, हम्म, और यहाँ पे आता है A two minus A one और डॉट का बी। नोट कर लो, तो ये फॉर्मूला हुआ करता है। अब इस फॉर्मूले का यूज़ करके आप जो है निकाल लेंगे। तो यहाँ पे, यहाँ पे बस क्रॉस कर लीजिए। इस फॉर्मूले में जो होता है यहाँ पर क्या हुआ करता है, क्रॉस होता है। ओके, तो इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, इसको होता है B cross A two minus A one upon mod of B. तो ये होता है किसके लिए फार्मूला, ये होता है पैरेलल लाइन के लिए फार्मूला होता है, ठीक है ना। दो फार्मूले होते हैं, एक होता है समानांतर रेखाओं के लिए और एक होता है असमतलीय रेखाओं के लिए। तो समानांतर रेखाओं के लिए पैरेलल लाइन के लिए जो फार्मूला होता है वो होता है mod of B cross A two minus A one और यहाँ पे कितना हो जाता है मॉड ऑफ बी, ये लगता है। और अगर आपके पास जो स्क्यू लाइन है यानी असमतलीय रेखा है, उसके लिए फार्मूला क्या होता है, उसके लिए फार्मूला बनता है A two minus A one dot B one cross B two और अपॉन में mod of B one cross B two, ये फार्मूला लगता है असमतलीय रेखाओं के लिए, ठीक है। तो ऐसे ही सॉल्व करेंगे इसको। चलिए बहुत बढ़िया। चलिए अगला समीकरण देखते हैं। अगला समीकरण क्या दिया, बिंदु तीन दो तीन माइनस दो पाँच और तीन माइनस दो छः से गुजरने वाली रेखा का सदिश समीकरण ज्ञात कीजिए। सदिश और कार्तीय समीकरण। तो भैया दो बिंदु से जोड़ने वाली जाने वाली रेखा का सदिश समीकरण होता है आर बराबर vector A plus lambda vector B minus vector. ये सदिश समीकरण इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करके निकाल लीजिए। और जो इसका वो समीकरण बनेगा कार्तीय, तो क्या बनता है x minus x one upon A two minus A one. वही पेन दिख नहीं रही होगी, ब्राइट कर लेता हूँ। तो फिर से लिख देता हूँ, क्या बनेगा समीकरण, x minus x one upon A two minus A one equal to y minus y one upon B two minus B one equal to z minus Z one upon C two minus C one. तो इसका यूज़ करके आप जो है समीकरण निकाल लीजिए। ऊपर वाला फॉर्मूला एक बार और वाइट लाइट में लिख देता हूँ, vector A plus lambda vector B minus vector A. चलिए कोई दिक्कत होगी तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, दोबारा सॉल्व करा देंगे। भाई ये क्वेश्चन तो रट गया है जुबा जुबा पे, तो इसका आंसर कितना होता है पाई बाई फोर। इसका आंसर कितना होता है पाई बाई फोर। अगला क्वेश्चन क्या करना था भाई साहब, माइनस कॉमन लेना था सबसे पहले, तो माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये बन जाएगा x square plus two x minus three, और इसके बाद इसको हल कर दोगे तो A square minus x square की फॉर्मेट में टूट जाएगा और इंटीग्रेशन कर देना।
ये वाला क्वेश्चन कैसे करना है भाई साहब, ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। आर वन इससे इसको माइनस कर दो, इससे इसको माइनस कर दो, मतलब ऑपरेशन लगा दो, C one tends to C one minus C two और C two tends to C two minus C three, हल कर दीजिए। उसके बाद फिर इसके बाद कह रहा है निम्न समीकरण निकाय को अवयव विधि से हल कीजिए। तो लो भाई बहुत ही सिंपल है, A x equal to Y करना है और एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, A inverse, sorry A x equal to B लिखते हैं और एक्स इक्वल टू हो जाएगा ए इनवर्स इंटू बी। चलिए अगला क्वेश्चन, ये एन सी ई आर टी का डायरेक्टली क्वेश्चन दे दिया है, y equal to tan inverse x का स्क्वायर। तो ये मैंने बताया था कि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल में एग्जाम में आता है, थोड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है। कह रहा है इनके सतत असतत बिंदुओं को ज्ञात करो। तो भाई साहब देखते हैं दो ही पर चेक कर सकते हैं, क्योंकि दो के पीछे क्या है, ये दो के पीछे भी ये पॉलिनोमियल है यानी कि बहुपद फलन है, दो के आगे भी बहुपद फलन है, तो बस दो ही पर चेक करते हैं। तो एफ ऑफ दो निकाला अपन ने, तो दो दूने चार प्लस तीन सात आ गया है, और एफ टू प्लस एच दो के आगे कौन सा फंक्शन लगेगा ये, तो टू टू जा four minus three, two into two और माइनस का थ्री यानी कितना आ गया वन। तो फलन का जो मान है वो दाईं सीमा के बराबर नहीं है, राइट हैंड लिमिट के बराबर नहीं है। अतः यह क्या होगा, अतः x equal to to पर क्या होगा, असतत होगा। x equal to to पर क्या होगा, ये असतत होगा। चलिए मित्रों, तो ये हमारा सारा का सारा काम पूरा हो चुका है। हमने इस पूरे बड़े से पेपर को, विकराल से पेपर को जो है एक तरीके से हल कर लिया है। इसके बाद भी बच्चों यदि कोई आपको डाउट होता है, कोई कहीं पर किसी परेशानी होती है, तो प्लीज़ केवल आपको थोड़ी सी उंगलियां चलानी है, कमेंट बॉक्स पे जाना है, ओके, और टाइपिंग पैड खोल करके अपनी परेशानी मेरे को लिख देनी है। यकीन मानिए आपकी हर एक परेशानी का वीडियो बनाया जाएगा। चलिए, तो आपके कीमती बहुमूल्य समय के लिए धन्यवाद। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करिए। आपको लगता है मैंने अच्छे से पढ़ाया तो अपने दोस्तों को जी भर के ठोक ठोक के शेयर कीजिए। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।